Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम डिज़ाइनर Pleated blouse बनाएंगे और इसे हम बोट नेक पर प्रिंसेस कट पर बनाने वाले हैं और 34 साइज़ का बनाएंगे। तो इसे बनाने की यहाँ पे लाइनिंग और मेन फैब्रिक ले लिया है। तो इन दोनों को हमने 80-80 सेंटीमीटर लेना है और इसकी जो कटिंग होगी वो पहले हम लाइन पेपर पर करेंगे। ठीक है, इसकी जो कटिंग है वो पहले हम पेपर पर करने वाले हैं। तो पहले हमें यहाँ पे स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है। Blouse की टोटल लेंथ हम 14 इंच की रखेंगे। 1 इंच इसमें हम प्लस करते हैं मार्जिन का, 15 इंच होगा और हाफ इंच हम प्रिंसेस कट के लिए कट करते हैं क्योंकि प्रिंसेस कट स्टिच होने के बाद छोटा हो जाता है। तो यहाँ पे हम 15.5 इंच लिया है। शोल्डर 7 इंच लिया। आर्महोल लेंगे हम 6.5 इंच। यहाँ पर स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है और अभी यहाँ पर मार्किंग करेंगे स्ट्रेट जो हमारी स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। यहाँ पर हमें चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है, 34 का फोर्थ पार्ट 8.5 इंच और 2 इंच हम लेंगे मार्जिन के लिए। ठीक है, यहाँ पर हाफ इंच शोल्डर को डाउन कर लेना है। वेस्ट जो है वो हमारी 28 है, उसका fourth part 7 inch, 2 inch tucks के लिए और यहाँ पर 2 इंच ही हमें मार्जिन के लिए ऐड करना है। ऊपर जितना हमने मार्जिन लिया नीचे के साइड भी उतना ही मार्जिन लेना है। 1 इंच से आर्महोल के साइड पर गोलाई देनी है। तो देखिए हमने यहाँ पर गोलाई दे दी है और अब इसे हम कट करेंगे। अभी यहाँ पर हमें मार्किंग करनी है 3 इंच पर। यहाँ पे हम मार्किंग करेंगे 3.5 इंच पर। टक्स पॉइंट जो आएगा वो आएगा हमारा 10 इंच पर, तो 10 इंच पे मार्किंग करेंगे। इन दोनों को मिलाते हुए लाइन को ड्रॉ करना है और प्रिंसेस कट का शेप देना है। टक्स की जो विड्थ रखेंगे वो हम 2 इंच की रखेंगे। लेंथ में इसको 2.5 इंच के समथिंग लेना है और इस तरीके से शेप देना है। अब दोनों टक्स को मेज़र कर लेना है कि कौन सा पार्ट हमारा छोटा बड़ा हो रहा है, तो इतना हमें यहाँ पे मार्किंग कर देनी है और थोड़ी सी इस तरह से लाइन को ड्रॉ कर देना है। टक्स की सॉरी जो नेक विड्थ है वो हम 4 इंच रखेंगे। इसकी जो लेंथ है वो हम 3 इंच रखेंगे। इस तरह से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करके एक बॉक्स बनाना है और इसमें राउंड शेप ड्रॉ करना है। इसके बाद हमें नीचे के साइड 1 इंच पे मार्किंग करनी है। यहाँ से हम मार्किंग करेंगे 4 इंच पर और नेक की जो टोटल लेंथ है वो हम यहाँ पर रखेंगे 6.25 इंच। इस तरीके से शेप देना है। ऊपर वाला जो पार्ट है उसकी जो विड्थ है वो हम यहाँ पर 2.5 इंच रखेंगे और इस तरह से शेप देकर इसको कट करना है।
ये देखिए, तो हमने ये Front वाले पार्ट कट कर लिए हैं। अब हम लाइनिंग फैब्रिक पर इनको कट करेंगे। तो सेम जैसे हमने यहाँ पर फैब्रिक पर सॉरी पेपर पर कट किया था, वैसे ही हमें सेम फैब्रिक पर कट करना है। बट प्रिंसेस कट वाला जो पार्ट है उसमें हमें मार्जिन का ऐड करना होगा इसमें। तो मार्किंग तो हम एज it is करेंगे, बट जब हम इसे कट करेंगे तो हाफ इंच एक्स्ट्रा लेकर हम इसको कट करेंगे। तो उसको थोड़ा सा दूर ही रखना है ताकि हम दोनों ही पार्ट में हाफ हाफ इंच का मार्जिन ऐड कर सकें। और इस वाले पार्ट में भी नीचे के साइड से हमें मार्जिन ऐड करना है हाफ इंच का, क्योंकि वो हमारा stitching में जाएगा। अभी इन पार्ट्स को हमें कट कर लेना है। देखिए हाफ इंच का मार्जिन ऐड करना है यहाँ से और बाकी साइड से एज it is cut करेंगे। सेम यहाँ से भी हाफ इंच का मार्जिन ऐड करना है। मार्जिन ऐड कर लिया, इसमें भी हम नीचे के साइड से मार्जिन ऐड करेंगे हाफ इंच का और बाकी साइड से एज it is cut करेंगे। बैक पार्ट की मार्किंग करेंगे हम पहले, तो जो हुक है वो बैक बैक में ही आएंगे, तो उसके लिए हाफ इंच की मार्किंग कर लेनी है। इस तरीके से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेनी है। यहाँ पर हमें शोल्डर की मार्किंग करनी है, तो शोल्डर है हमारा सेवन इंच, तो शोल्डर सेवन इंच रखना है। यहाँ पर हम सिक्स पॉइंट फाइव इंच की मार्किंग करेंगे। चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे हम यहाँ पर, थर्टी फोर का फोर्थ पार्ट होगा eight point five inch, two inch margin का ऐड करना है। टोटल लेंथ हमें फोर्टीन इंच रखनी है, तो वन इंच इसमें प्लस करेंगे मार्जिन का, फिफ्टीन इंच लेना है। वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है seven inch, two inch margin के लिए, वन इंच बैक टक्स के लिए। साइड से लाइन को ड्रॉ करेंगे। वन इंच से आर्महोल के साइड पर गोलाई देनी है और हाफ इंच शोल्डर को डाउन कर लेना है। इसको हमने कट कर लिया। अब मेन फैब्रिक पर हमें सभी पार्ट्स को कट करना है। तो पहले हम बैक वाला पार्ट कट करेंगे ओपन वाले साइड से।
और Front पार्ट को कट करना है। तो Front पार्ट में नीचे के साइड से हम इसमें प्लेट्स गैदर्स डालेंगे, प्लेट्स डालेंगे। तो उसके लिए हमें यहाँ पर फैब्रिक लेना होगा एक्स्ट्रा। तो हम इसकी जो लेंथ रहेगी वो ट्वेंटी इंच लेंगे, बीस इंच की। तो बीस इंच पे मार्किंग करनी है। अब यहाँ पर हमें चेस्ट का फोर्थ पार्ट और टू से ट्वेंटी, टू से थ्री इंच तक एक्स्ट्रा इसमें ले लेना है। तो मैंने यहाँ पर इलेवन पॉइंट फाइव इंच पे मार्किंग की है। यहाँ से हम इस तरह से इसको कट करेंगे। ये देखिए, इस पार्ट को भी रख कर कट करना है। सभी पार्ट्स कट कर लिए हैं। अब हम इसकी stitching करेंगे। तो सबसे पहले हमें प्रिंसेस कट वाले पार्ट को स्टिच कर लेना है। तो ये जो प्रिंसेस कट वाला पार्ट है वो सिर्फ हमें यहाँ पर लाइनिंग फैब्रिक पर ही लेना है। बाकी जो मेन फैब्रिक होगा उसमें तो हम प्लेट्स डालकर उसका शेप ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है, शेप उसका हम ले लेंगे। तो प्रिंसेस कट के दोनों पार्ट हम यहाँ पर स्टिच करेंगे। एक पार्ट स्टिच हो गया, दूसरा पार्ट भी हमने स्टिच कर लिया है, ये देखिए, ठीक है। अब इसको हम रखेंगे साइड में और अभी जो हमारी ये ऊपर वाला पार्ट है इसको हमें यहाँ पर पेपर पेस्टिंग पर कट करना है। तो यहाँ पर हम सेंटर पर बटन्स में लगाएंगे, तो उसके लिए हमने यहाँ पर इसको कट किया है। यहाँ पर हम पिन अप करेंगे इसको और इसे कट करेंगे। तो पहले हम एज it is marking करेंगे इसकी, फिर हमें इसे कट कर लेना है। साइड से वन इंच एक्स्ट्रा लेकर हम इसको कट करेंगे। इस तरह से पेस्ट कर लेना है। अब यहाँ पर हमें एक डोरी बनाई है, दो लूप इसको कट कर लेने हैं हमें। तो ये हमने मेन फैब्रिक की ही बनाई है, नॉर्मली जैसे हम बांधने वाली डोरी बनाते हैं सेम वैसे ही। और इसको हम यहाँ पर स्टिच करेंगे।
इस तरह से दो लूप्स लगानी है। एक्स्ट्रा इसका कट करेंगे, मेन फैब्रिक को राइट साइड पर रखकर इसके ऊपर लाइनिंग फैब्रिक रखेंगे और इसे स्टिच करेंगे। कट लगा देना है, उसको पलट देना है। पलट कर इसके जो कॉर्नर वगैरह है वो अच्छे से निकाल लेना है। बाकी साइड से भी स्टिच करके एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करेंगे। ये देखिए दूसरा पार्ट भी सेम इसी तरीके से स्टिच कर लिया। यहाँ पर इस तरीके से हम बटन्स लगाएंगे इसमें। अब यहाँ पर ये हमारा Front वाला पार्ट है जिसमें हमें प्लेट्स डालनी थी, तो इस तरीके से नॉर्मली हमें छोटी-छोटी प्लेट्स यहाँ पर डाल लेनी है। तो सेंटर पर एक मार्किंग कर ली थी हमने और उसके ऊपर ही हमने इस तरह से प्लेट्स डाली है ताकि सेंटर हमको पता हो। और ये जो प्लेट्स हमने डाली है सेंटर पर वो हमारे सेंटर पर ही आएगी। तो आपको इस तरीके से एडजस्ट कर लेना है। वैसे ही सेम हमें यहाँ पे साइड से भी इस तरह से प्लेट्स डालकर स्टिच करना है। ये देखिए इस तरह से। अब यहाँ पर हमने पैड लिए, पैड को इसके अंदर रखा और उसके ऊपर हमें मेन फैब्रिक वाली जो प्लेट्स वाला डाला रख डाला है हमने वो वाला पार्ट हमें यहाँ पर रखना है और इस तरीके से उसको अच्छे से सेट कर लेना है। जो सेंटर वाली स्टिच है वो सेंटर पर ही आनी चाहिए प्रॉपर, ठीक है। और अब हम यहाँ पर इसको इस तरीके से स्टिच करेंगे। नीचे के साइड आप इसको थोड़ा सा प्लेन रख सकते हैं क्योंकि वो हमारा नीचे के साइड आएगा और उसमें प्लेट्स दिखे ज़रूरी नहीं होता क्योंकि वो वाला पार्ट हमारा अंदर के साइड पर जाता है, ठीक है। इस तरीके से हमें सभी साइड से इसको स्टिच कर देना है। तो इसको अच्छे से सेट करते हुए ही आपको स्टिच लगानी है।
ये देखिए इस तरह से हमने इसको स्टिच कर लिया। साइड का जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा उसको हम कट करेंगे। तो देखिए हमने इसको स्टिच कर लिया। अब क्रॉस में हमें पट्टी कट करनी है लाइनिंग फैब्रिक की और डबल करते हुए इसे नेक पर स्टिच कर देना है। प्रॉपर शेप देकर ही हम इसको स्टिच करेंगे। कट लगाना है पूरे ही नेक पर और एक स्टिच हम पट्टी के ऊपर से करेंगे। इस तरह से हम यहाँ से इसको फोल्ड कर देंगे। फोल्ड कर दिया हमने इसको। अब देखिए नीचे के साइड हम पट्टी लगाएंगे तो पट्टी की जो विड्थ रहेगी वो हम टू इंच की रखेंगे। एक स्टिच पट्टी के ऊपर से करना है। अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच कर देना है। तो इस तरीके से हमने इसमें पट्टी भी अटैच कर दी है, पट्टी भी लगा दी है इसमें। अभी हमें ऊपर वाले पार्ट को स्टिच करना है। तो ऊपर वाले पार्ट जो है, तो ऊपर वाले पार्ट में हमने यहाँ पे बटन्स को अटैच कर दिया है। अब यहाँ पर हम इस वाले पार्ट को इस तरीके से रखकर इसको स्टिच करेंगे।
ये देखिए तो Front वाला पार्ट कंप्लीट हो गया। बैक पार्ट की नेक की वेट फोर इंच, नेक की लेंथ थ्री इंच, बॉक्स बनाकर राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। ये देखिए इस तरह से। अभी इसकी नेक की जो टोटल लेंथ है वो हम इलेवन इंच की रखेंगे। नीचे के साइड से जो इसकी विड्थ होगी नेक की वो हम थ्री इंच रखेंगे और इस तरीके से शेप दे देना है। तो देखिए ये वाला जो शेप है ना उसका वो बाहर की साइड से आएगा, ये पूरा प्रॉपर इस तरीके से, ताकि जब हम इसको स्टिच करेंगे तो ये बराबर आएगा। इसको कट किया, इस पर पेपर पेस्टिंग को पेस्ट कर लेना है, जैसे कि Front पार्ट को किया था कट करके वैसे ही। अभी हम मेन फैब्रिक को राइट साइड पर उसके ऊपर रखेंगे लाइनिंग फैब्रिक और नेक को स्टिच करेंगे। कट लगा देना है पूरे ही नेक पर, गोलाई पर और कॉर्नर पर। इसको हम पलट देंगे। पलटने के बाद इसका जो कॉर्नर है वो अच्छे से निकाल लेना है, गोलाई में फिनिशिंग देनी है। आप चाहें तो इस पर आयरन भी कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से पूरा इसको पलट कर इसको स्टिच कर दिया है साइड से। अब हम यहाँ पर हुकी पट्टी लगाएंगे। तो लाइनिंग फैब्रिक को डबल करते हुए स्टिच कर देना है। एक ऊपर के साइड से भी फोल्ड करके ऊपर से एक स्टिच करना है और एक स्टिच हम अंदर के साइड फोल्ड करते हुए करेंगे। तो यहाँ पर हुक की पट्टी हमारी कंप्लीट हो गई है। अभी हम आई की पट्टी बनाएंगे तो इसे विड्थ में हमने थ्री इंच रखा है। ऊपर के साइड से फोल्ड करना है फैब्रिक को और यहाँ पर भी हमको फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। तो इस तरह से आई की पट्टी भी हमारी कंप्लीट हो गई है। ये देखिए बैक में हम टक्स लगाएंगे जिसकी लेंथ हम फोर इंच रखेंगे। नीचे के साइड पट्टी लगानी है जैसे कि हमने Front पार्ट में लगाई थी। अभी हमें यहाँ पर शोल्डर को स्टिच कर देना है। शोल्डर को स्टिच करने के लिए बाद बैक आर्म होल को मेज़र करना है तो ये हमारा नाइन इंच आ रहा है। स्लीव्स के फैब्रिक को फोर फोल्ड करना है। स्लीव्स की लेंथ थ्री पॉइंट फाइव इंच रखनी है। वन इंच प्लस कर दिया मार्जिन के लिए। यहाँ पे नाइन इंच है तो थोड़ा सा कम है, तो अभी नॉर्मली हम टू इंच पर स्लीव्स को डाउन करके कट करेंगे और एक बार जब इसमें हम जॉइंट लगा देंगे उसके बाद हम एक बार उसे और कट करेंगे।
तो जो आर्मोल था वो नाइन इंच आ गया है। यहाँ पर इस तरीके से शेप देकर कट करना है। टू पार्ट्स में हमें Front के लिए शेप देना है इस तरीके से। मेन फैब्रिक पर भी इसको स्टिच करेंगे साथ में। अब इस तरह से फोल्ड करेंगे। ऊपर के साइड से हम मार्किंग करेंगे 1.5 इंच पर और इस तरीके से शेप दे देना है। शेप देने के बाद हमें क्रॉस में पट्टी कट करनी है लाइनिंग फैब्रिक की और डबल करते हुए हमें यहाँ पर डिज़ाइन पर स्टिच करना है। कट लगाना है पूरी गोलाई और कॉर्नर पर। एक स्टिच हम पट्टी के ऊपर से करेंगे। अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच कर देना है। अभी यहाँ पे देखिए हमने इस तरह से एक लटकन बनाई रेडीमेड डोरी से, नीचे हमने लटकन लगा दी है इसमें। इसको इस तरह से हम यहाँ पर स्टिच करेंगे। स्टिच करने के बाद स्लीव्स भी हमारी कंप्लीट हो गई है। अब सेंटर पर रखकर इसको स्टिच कर देना है। सेंटर पर पिनअप करते हुए हम साइड से स्टिच करेंगे। तो पहले इस तरीके से पिनअप करना है, साइड से स्टिच करेंगे। साइड का जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा उसको हमें कट कर देना है। Blouse को हम उल्टा करेंगे। साइड से एक पैर का मार्जिन रखते हुए स्टिच करना है। यहाँ पर सेंटर से चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर, यहाँ पर वेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग करनी है। स्लीव्स राउंड का हाफ लेना है हमको 6.5 इंच और तीनों मार्किंग को मिलाते हुए हम फिटिंग लगाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये हमारे Blouse का फाइनल लुक है। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.